Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. तो आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे इतिहास की प्रमुख घटनाएं एवं उसके घटित वर्ष, ठीक है। यानी कि इतिहास में कुछ प्रमुख घटनाएं हुए और किस किस वर्ष में वो घटनाएं हुए, इन सारे चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा टॉपिक क्या है कि इतिहास की प्रमुख घटनाएं, ठीक है, इतिहास की प्रमुख घटनाएं एवं उसके घटित वर्ष। तो यही हमारा टॉपिक है। साथ में पेन पेपर भी रखिएगा और ये सारी चीज़ें जो भी बताई जा रही है इसे नोट डाउन भी करते रहिएगा। साथ में नोट डाउन करने से चीज़ें जल्दी से याद हो जाती है, ठीक है, क्योंकि बिना याद किए हुए जीके अब पॉसिबल है नहीं, ठीक है, ये समझने वाला बात है नहीं, इसको याद ही करना पड़ता है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दिया गया कि गौतम बुद्ध का जन्म, ठीक है। सबसे पहला यहाँ पे क्या दिया गया कि गौतम बुद्ध का जन्म पूछा जा रहा है कि गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था, ठीक है। इसमें क्या पूछा जा रहा है कि जो गौतम बुद्ध है इनके जन्म के बारे में पूछा जा रहा है कि गौतम बुद्ध का जन्म यानी कि ये एक घटना ही हो गया, ऐतिहासिक घटना। और घटित वर्ष इसके हम बात करें यानी कि कब हुआ था, तो उनके जन्म की अगर हम बात करें गौतम बुद्ध के जन्म की, तो गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था, तो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, ठीक है। कब हुआ था, तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। तो जब भी सवाल पूछेगा गौतम बुद्ध के बारे में तो आपको उनका जन्म याद रखना है कि कब हुआ था, कि पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। अगला है शिमला समझौता, ठीक है। अब शिमला समझौता के बारे में पूछा जा रहा है कि शिमला समझौता कब हुआ था, ठीक है। शिमला समझौता की अगर हम बात करें तो शिमला समझौता हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। कब हुआ था, उन्नीस सौ बहत्तर में शिमला समझौता हुआ था, ठीक है। तो शिमला समझौता भी एक ऐतिहासिक प्रमुख घटना है और इसके घटित वर्ष की अगर हम बात करें तो ये उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। नेक्स्ट है महावीर का जन्म, ठीक है। गौतम बुद्ध के साथ साथ आप महावीर का भी याद रखिएगा कि इनका जन्म कब हुआ था, इनका निर्वाण कब हुआ था। तो महावीर की अगर हम जन्म की बात करें तो महावीर का जन्म हुआ था पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व। कब हुआ था, पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व, ठीक है। तो महावीर का जन्म कब हुआ था, पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व हुआ था महावीर का जन्म। अब महावीर के बारे में जान लेते हैं निर्वाण का, ठीक है, कि महावीर का निर्वाण कब हुआ था। तो निर्वाण मतलब होता है कि इनका मृत्यु कब हुआ था, ठीक है। तो अगर महावीर के मृत्यु की बात करें यानी कि निर्वाण की बात करें तो इनका निर्वाण हुआ था चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व, ठीक है। कब हुआ था, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में महावीर का निर्वाण हुआ था। अगला है गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण, ठीक है। क्या पूछा जा रहा है, गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण। तो गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण की अगर हम बात करें तो इनका महापरिनिर्वाण कब हुआ था, तो इसका सही हो जाएगा कब हुआ था, तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, ठीक है। कब हुआ था, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था। कहाँ पे हुआ था, अगर किसी को पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
कि गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण किस जगह पे हुआ था, ठीक है। उस जगह का नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है अगर आपको पता है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी कुछ घटनाएं देख लेते हैं। तो जैसे यहाँ पे दिया गया है कि सिकंदर का भारत पर आक्रमण, ठीक है, जो सिकंदर था, ठीक है, सिकंदर, तो उसके बारे में पूछा जा रहा है कि उसका भारत पर आक्रमण कब हुआ था, ठीक है, यानी कि उसने भारत पर आक्रमण कब किया था। तो अगर हम बात करें सिकंदर का, तो सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था, तो वो किया था 326 से 25 ईसा पूर्व में। कब हुआ किया था, तो 326 या 25 ईसा पूर्व में उसने क्या किया था, भारत पर आक्रमण किया था। किसने, तो सिकंदर ने। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था, तो 326 या 325 ईसा पूर्व बोल सकते हैं। अशोक द्वारा कलिंग पर विजय, ठीक है, अशोक द्वारा कलिंग पर, ठीक है, ये बहुत फेमस स्टोरी है जो अशोक और कलिंग का जो लड़ाई हुआ था, उसी के बाद अशोक ने अपना युद्ध करना छोड़ दिया था, ठीक है, क्योंकि उस टाइम वो देखा था बहुत सारे खून बहे थे, बहुत सारे लोग जो मतलब एक कसूर है उनको मा, वो मारे गए थे, तो इस वजह से अशोक को उस टाइम बहुत घात पहुंचा और उसने क्या किया कि युद्ध करना छोड़ दिया, सब छोड़ छाड़ के बौद्ध धर्म अपना लिए थे, ठीक है। तो वही पूछा जा रहा है कि अशोक द्वारा कलिंग पर विजय कब हुआ था, तो विजय की अगर हम बात करें अशोक द्वारा, तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था। कब हुआ था, तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में अशोक द्वारा कलिंग पर विजय किया गया था। नेक्स्ट है विक्रम संवत का आरंभ। तो देखिए विक्रम संवत क्या है, एक तरह का कैलेंडर है। तो अगर इसकी हम बात करें संवत हो गया, तो इसका आरंभ कब हुआ था, इसका स्टार्ट कब हुआ किया हुआ था, तो यह था अंठावन ईसा पूर्व में विक्रम संवत का आरंभ हुआ था। कब हुआ था, अंठावन ईसा पूर्व में, ठीक है, अंठावन ईसा पूर्व में विक्रम संवत का आरंभ हुआ था। हमारा संवत कौन सा है, तो शक संवत। तो चलिए शक संवत के बारे में बात कर लेते हैं। तो शक संवत की अगर हम बात करें, ठीक है, तो शक संवत का आरंभ कब हुआ था, तो शक संवत की अगर हम बात करें तो इसका आरंभ हुआ था अठहत्तर ईसा पूर्व में। कब हुआ था, अठहत्तर यानी कि सेवेंटी एट ईसा पूर्व में क्या हुआ था, शक संवत का आरंभ हुआ था, ठीक है। शक संवत का आरंभ कब हुआ था, तो अठहत्तर में हुआ था। अगला है हिजरी संवत। तो जितने भी संवत है उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं कि इन सब का आरंभ कब हुआ था। तो हिजरी संवत की अगर हम बात करें तो हिजरी संवत का आरंभ हुआ था छः सौ बाईस ईसा ईस्वी। कब हुआ था, छः सौ बाईस ईस्वी, ठीक है। इधर ईसा पूर्व हम लोग बात कर रहे थे, लेकिन इसमें हिजरी संवत की बात करें तो ये ईस्वी में आ गया, ठीक है, कहाँ पे आ गया, ईस्वी में आ गया। नेक्स्ट दिया गया है कि फाह्यान की भारत यात्रा, जो एक चीनी यात्री था जिसका नाम था फाह्यान, तो उसके बारे में पूछा जा रहा है कि वो भारत की यात्रा कब किया था, यानी कि किस काल में वो भारत आया था, ठीक है, वो पूछा जा रहा है कि कुछ टाइम में वो भारत आया था, तो वो आया था चार सौ पाँच ईस्वी से ग्यारह ईस्वी में, ठीक है, ये छः साल के आसपास में भारत में रहा था फाह्यान, जो कि भारत का यात्रा करने आया था। अगला सवाल दिया गया है कि हर्षवर्धन का शासन, जो हर्षवर्धन का था उसका शासन कब से कब तक था, तो हर्षवर्धन की अगर हम बात करें तो उसका शासन था छः सौ छः से लेके छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक। कब था, तो छः सौ छः से लेके छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक हर्षवर्धन ने शासन किया था। नेक्स्ट है ह्वेन सांग, ठीक है, ह्वेन सांग भी क्या था, एक चीनी यात्री था जो भारत की यात्रा पे आया था। तो कब आया था, तो छः सौ तीस ईस्वी में। कब आया था, छः सौ तीस ईस्वी में आया था, ठीक है।
तो सबसे पहले भारत में कौन आया था चीनी यात्री? तो वो था फाहियान, फिर ह्वेन ह्वेन सांग आया था। फाहियान कब आया था? 405 ईस्वी से 411 ईस्वी तक था और 630 ईस्वी में ह्वेन सांग आया था, ठीक है। अगला सवाल दिया गया कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण, तो सोमनाथ जो मंदिर था उस पर आक्रमण किसने किया था, ये आप पता करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हम बस यहाँ पे बात कर रहे हैं कि इस पे आक्रमण कब हुआ था सोमनाथ मंदिर पे, ठीक है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, क्वेश्चन में पूछा भी जाता है, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब और किसने किया था। तो आपको याद रखना है कि 1025 ईस्वी में हुआ था। अब ये आपके लिए हो गया कि आप अभी अगर पता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, अदरवाइज इसको पता करके जरूर आके एक बार कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किसके द्वारा किया गया था, ठीक है। ये आपके लिए क्वेश्चन हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और भी जो भी घटनाएं दिए गए हैं उसके बारे में। तो अगला दिया गया तराइन का प्रथम युद्ध, ठीक है। तराइन का प्रथम युद्ध के बारे में पूछा जा रहा है कि तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था। तो अगर हम बात करें तराइन के प्रथम युद्ध की तो ये हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तराइन का द्वितीय युद्ध अगर हम बात करें तो अगले एक, एक, तुरंत एक साल बाद तराइन का द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। कब हुआ था? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, ठीक है। गुलाम वंश की स्थापना कब हुआ था? ठीक है, जो गुलाम वंश था उसके स्थापना के बारे में पूछा जा रहा है कि उसका स्थापना कब हुआ था। तो गुलाम वंश की स्थापना हुआ था बारह सौ छः ईस्वी में। कब हुआ था? बारह सौ छः ईस्वी में गुलाम वंश का स्थापना हुआ था, ठीक है। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट ऐतिहासिक घटना है जिसे आपको नोट डाउन करके याद करना है, ठीक है। वास्को डी गामा का भारत आगमन, ठीक है। वास्को डी गामा जो भारत में आया था ये कौन था? एक पुर्तगाली था, जिस कहा जाता है कि भारत का खोज इसने किया था, ठीक है। समुद्री यात्रा के थ्रू इसने क्या किया था? भारत का खोज किया था वास्को डी गामा। तो वास्को डी गामा भारत आया कब था? तो भारत आया था वो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, ठीक है। कब आया था? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा, जो कि पुर्तगाली था। अगला है पानीपत का युद्ध के बारे में पूछा जाता है। किसके युद्ध के बारे में? पानीपत के बारे में क्या पूछा गया कि पानीपत का प्रथम युद्ध, ठीक है। तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बारे में पूछा गया कि कब हुआ था। तो पानीपत के, अबे यार, पानीपत का प्रथम युद्ध पूछा जा रहा है कि कब हुआ था। तो पानीपत, पानीपत के प्रथम युद्ध की बात करें तो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। पानीपत का युद्ध बहुत बार पूछा जाता है, इसे इंपॉर्टेंट मार्क डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। जिसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन तो करना ही करना है सारे चीज़। अगला दिया गया कि पानीपत का द्वितीय युद्ध, ठीक है। पानीपत का द्वितीय यानी कि दूसरा युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत के अगर द्वितीय युद्ध की हम बात करें तो द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है। पानीपत का तृतीय युद्ध की बात किया जा रहा है, तो अगर तृतीय युद्ध की हम बात करें तो तृतीय युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। अकबर का राज्य हरण, ठीक है, अगला दिया गया कि अकबर का राज्य हरण कब हुआ था, ठीक है, यानी कि उसका राज्य को हर हर लिया गया था, छीन लिया गया था, तो कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। कब हुआ था? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। तो यहाँ पे इस चीज़ को आप रिलेट कर सकते हैं, पानीपत का द्वितीय युद्ध और अकबर का राज्य हरण दोनों कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है, दोनों पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। तो जो भी घटना है सेम ईयर में हुआ है उसको रिलेट करिएगा, इससे क्या होगा कि वो जल्दी से याद हो जाएगा। नेक्स्ट अगर यहाँ पे दिया गया कि हल्दी घाटी का युद्ध, हल्दी घाटी का भी युद्ध बहुत फेमस है, ठीक है, बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, आपको पता होना चाहिए। तो हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। अगला सवाल दिया गया है कि दीन ए इलाही धर्म की स्थापना, अब यहाँ पे एक धर्म के बारे में पूछा जा रहा है जिसका नाम है दीन ए इलाही धर्म, तो उसके स्थापना के बारे में पूछा जा रहा है कि इसका स्थापना कब हुआ था। तो पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में दीन ए इलाही धर्म का स्थापना हुआ था। दीन ए इलाही धर्म का स्थापना कब हुआ था? तो पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में। अगला है प्लासी का युद्ध, ठीक है, जो प्लासी का युद्ध था वो कब हुआ था? तो प्लासी के युद्ध की बात करें तो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, ठीक है। बैटल ऑफ प्लासी कब हुआ था? सेवनटीन फिफ्टी सेवन में, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ था। बक्सर का भी युद्ध बहुत महत्वपूर्ण है, तो बक्सर के युद्ध की हम बात करें तो बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। कब हुआ था? सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था, ठीक है। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। अकबर का राज्य हरण कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है। इस तरह चीज़ें आप रिपीट करते रहिएगा, याद हो जाएगा, ठीक है। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त, अगला सवाल दिया गया है, यहाँ पे पूछा गया है कि बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त, ठीक है, एक ये भी एक तरह का ऐतिहासिक घटना है, तो इसका आपको याद रखना है कि ये कब हुआ था। तो बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त की अगर हम बात करें तो ये सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। कब हुआ था? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। नेक्स्ट है कि बंगाल में प्रथम विभाजन, ठीक है, बंगाल का पहली बार विभाजन कब किया गया था? तो वो उन्नीस सौ पाँच में किया गया था। ये मॉडर्न हिस्ट्री का सवाल है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको ईयर वाइज यहाँ से याद रखिएगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ पाँच में हुआ था बंगाल का विभाजन, फिर उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग का स्थापना हुआ था, उन्नीस सौ नौ में मार्ले मिंटो सुधार हुआ था। इस तरह सारी चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, यानी कि टाइम अनुसार। नेक्स्ट पूछा गया कि मुस्लिम लीग की स्थापना, तो मुस्लिम लीग की स्थापना भी अभी बोल दिए कि कब हुआ था, तो उन्नीस सौ छह में हुआ था, ठीक है। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ छह में हुआ था। मार्ले मिंटो सुधार पूछा जा रहा है, ठीक है, कौन सा? मार्ले मिंटो सुधार, यानी कि मार्ले मिंटो एक तरह का रिफॉर्म आया था, उसके बारे में पूछा जा रहा है, तो ये उन्नीस सौ नौ ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ नौ ईस्वी में मार्ले मिंटो रिफॉर्म आया था। प्रथम विश्व युद्ध के बारे में पूछा जा रहा है, तो उसके बाद प्रथम विश्व के युद्ध के बारे में चलते हैं। तो प्रथम विश्व युद्ध चार साल तक चला था, उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक। कब से कब तक? उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक। तो ये आपको याद रखना है कि ये कब हुआ था, उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह ईस्वी तक, चार साल तक प्रथम विश्व युद्ध चला था, ठीक है। उसके बाद हुआ द्वितीय विश्व युद्ध, second world war. Second world war की बात करें तो उन्नीस से 45 तक, ठीक है, उन्नीस सौ उनचालीस से 45 तक द्वितीय विश्व युद्ध चला था। कब से कब तक? उन्नीस सौ उनचालीस से 1945 ईस्वी तक द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। अगला अगर हम बात करें तो असहयोग आंदोलन, ठीक है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की अगर हम बात करें तो उसके बारे में पूछा जा रहा है असहयोग आंदोलन के बारे में कि ये कब हुआ था, तो 1920 से 22 में, ठीक है, 1920 से 22 में क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। असहयोग आंदोलन कब चलाया गया था, तो 1920 से 1922 में। अगला है साइमन कमीशन का आगमन, तो भारत में साइमन कमीशन कब आया था, 1928 में आया था। कब आया था, 1928 में भारत में साइमन कमीशन का आगमन हुआ था, ठीक है। डांडी मार्च नमक सत्याग्रह की अगर हम बात करें, ठीक है, जो गांधी जी द्वारा चलाया गया था, डांडी मार्च हुआ था, तो उस वही भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, बेसिक बेसिक सारे क्वेश्चन है। तो इसकी अगर हम बात करें तो डांडी मार्च हुआ था 1930 ईस्वी में। कब हुआ था, 1930 ईस्वी में गांधी जी द्वारा नमक सत्याग्रह किया गया था, ठीक है। कब हुआ था, 1930 में। साइमन कमीशन भारत कब आया था, 1928 में। असहयोग आंदोलन 1920-22 में चलाया गया था, ठीक है। तो ये सारे क्या है, मॉडर्न हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम्स हैं, ठीक है। अगला है गांधी इरविन समझौता, ठीक है, गांधी और इरविन, ठीक है, गांधी और इरविन के बीच में एक पैक्ट साइन किया गया था, समझौता हुआ था। तो वो कब हुआ था, तो वो सेकंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ था उसी के टाइम हुआ था, ठीक है। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1930 में हुआ था, ठीक है, गोलमेज सम्मेलन जिसको बोला जाता है, और सेकंड 1931 उसमें उसने गांधी जी को कन्विंस कर रहा था, ठीक है, इसलिए उन दोनों के बीच में क्या हुआ है, एक पैक्ट साइन हुआ जिसको बोला जाता है गांधी इरविन समझौता, तो 1931 में हुआ था। नेक्स्ट दिया गया कि शिमला सम्मेलन, शिमला सम्मेलन की अगर हम बात करें तो शिमला सम्मेलन कब हुआ था, तो 1945 ईस्वी में, ठीक है, 1945 में शिमला सम्मेलन हुआ था। शिमला सम्मेलन कब हुआ था, 1945 में। कैबिनेट मिशन का आगमन, तो कैबिनेट मिशन प्लान कब आया था भारत में, तो कैबिनेट मिशन की अगर हम बात करें तो 1946 ईस्वी में आया था। कब आया था, 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन भारत में आया था। अगला दिया गया कि चीन का भारत पर आक्रमण, तो चाइना द्वारा इंडिया पे अटैक कब किया गया था, तो वो किया गया था उन्नीस सौ बासठ में। कब किया गया था, उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने भारत पर आक्रमण किया था, ठीक है। और उसके बाद से भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध के बारे में यहाँ पे याद रखना है कि भारत और पाकिस्तान के बीच कब युद्ध हुआ था, तो वह हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में। कब हुआ था, उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है, उन्नीस सौ पैंसठ में भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था, ठीक है। कब हुआ था, उन्नीस सौ पैंसठ में। और भी कुछ यहाँ पे दिए गए हैं, ताशकंद समझौता, क्या दिया गया है, ताशकंद समझौता के बारे में दिया गया है कि जो ताशकंद समझौता था तो ये इसका घट घटना का समय आपको याद रखना है। तो ताशकंद समझौता की बात करें तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। तालीकोटा का युद्ध, तालीकोटा के युद्ध की अगर हम बात करें तो तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था, तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। कब हुआ था, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा का युद्ध हुआ था। अगला है प्रथम एंग्लो मैसूर युद्ध, ठीक है, फर्स्ट एंग्लो मैसूर वार की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी तक, ठीक है, सत्रह सौ छिहत्तर से उनहत्तर ईस्वी तक हुआ था प्रथम एंग्लो मैसूर युद्ध। द्वितीय एंग्लो मैसूर युद्ध की अगर हम बात करें तो द्वितीय एंग्लो मैसूर युद्ध कब हुआ था? तो सत्रह सौ अस्सी से चौरासी, ठीक है, सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक, ठीक है, सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक द्वितीय एंग्लो मैसूर युद्ध हुआ था, ठीक है। अगला हम बात करें तो अगला दिया गया है कि तृतीय, ठीक है, तृतीय एंग्लो मैसूर युद्ध, ठीक है, तृतीय में यहाँ पे थ्री इस तरह से लगा लेना है। तृतीय एंग्लो मैसूर युद्ध के बारे में पूछा जा रहा है, तो तृतीय एंग्लो मैसूर की अगर हम बात करें तो ये हुआ था सत्रह सौ नब्बे से बानवे, ठीक है, सत्रह सौ नब्बे से बानवे ईस्वी के बीच में तृतीय एंग्लो हुआ था। और चतुर्थ एंग्लो एंग्लो मैसूर युद्ध की बात करें तो कितना याद रखना है, सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में, ठीक है। और यहाँ पे एंग्लो मैसूर युद्ध खत्म हो गया था, तो चार बार हुआ था एंग्लो मैसूर युद्ध, ठीक है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में एंग्लो मैसूर युद्ध खत्म हो गया था। अगला दिया गया है कि कारगिल युद्ध, कारगिल युद्ध आपको पता होना चाहिए, कारगिल युद्ध बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कारगिल युद्ध आप हर किसी को याद होना चाहिए। तो ये है उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में कारगिल युद्ध हुआ था। अगर उसके बाद सब देखिए गोलमेज सम्मेलन, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का जो हम बात कर रहे थे अभी थोड़ा देर पहले, गांधी इरविन का जो पैक्ट साइन हुआ था उसी वजह से हुआ था। तो पहला हुआ था उन्नीस सौ तीस ईस्वी में, ठीक है, पहला उन्नीस सौ तीस में हुआ था, दूसरा उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था और तीसरा उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। ये लगातार चला था, ठीक है, ये लगातार चला था, ठीक है, प्रथम, द्वितीय और तृतीय, ठीक है, प्रथम, द्वितीय और तृतीय ये लगातार चला था, ठीक है, प्रथम, द्वितीय और तृतीय तीनों के तीनों जो गोलमेज सम्मेलन है वो लगातार चले थे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि उन्नीस सौ तीस से लेके बत्तीस तक, ठीक है, उन्नीस सौ बत्तीस तक तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुए थे। तो यहाँ से आपके लिए एक सवाल है, सवाल एच डब्ल्यू में रहेगा कि कौन से इंडियन थे, ठीक है, इंडियन का नाम बताना है जिसने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया था। क्या किया था? तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया था। ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है, कि वह उस इंडियन का नाम बताना है जिसने क्या किया था कि तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया था, ठीक है। चलिए आगे भी देख लेते हैं, थोड़ा बहुत और बचा हुआ है। दिया गया यहाँ पे कि क्रिप्स मिशन का आगमन, ठीक है, क्या पूछा जा रहा है कि क्रिप्स मिशन का आगमन कब हुआ था? तो क्रिप्स मिशन की अगर हम बात करें तो क्रिप्स मिशन का आगमन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। चीनी क्रांति की बात करें तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में चीनी क्रांति हुआ था। और लखनऊ पैक्ट की बात करें तो उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में। तो ये थे कुछ ऐतिहासिक घटनाएं और उस वो किस सन में घटना हुए थे, ये सारी चीज़ हम लोग डिस्कस कर लिए हैं। तो आज के लिए इतना ही। आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।